Hello, good morning students, welcome in my video lecture. आज BCA 3sem के object oriented programming with C plus plus के इस लेक्चर में हम बात करेंगे एरेज़ के बारे में। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है एरेज़। आइए देखते हैं एरे क्या होते हैं। आइए बात करते हैं एरे क्या होता है। Array can be defined as a finite as a finite number of homogeneous element, okay, which are stored into the memory of computer, into the memory of array क्या है? Array is the collection of homogeneous element, ये defined as a finite number of homogeneous element and which are stored into the memory of computer in such a way that, ठीक है, ये देखिए, array can be defined as finite number of homogeneous element which are stored in the memory of the computer in such a way. ठीक है, एरे क्या है? होमोजीनियस का मतलब है एक जैसे, एक समान, ठीक है, सेम टाइप के, ये, ये भी कह सकते हैं array is the collection of same type of elements. मतलब अगर इंटीजर हो तो इंटीजर ही रहेंगे, कैरेक्टर है तो कैरेक्टर रहेंगे, यानी कि जो एलिमेंट्स हैं वो सेम टाइप रहेंगे, ये नहीं है कि डिफरेंट हो जाएंगे। तो इसका पहला कॉन्सेप्ट क्या है? They occupy, occupies consecutive memory locations. ठीक है, कंसेक्यूटिव का मतलब कोई भी बीच में उसके लिए वैल्यू असाइन हो ना हो, अगर वो ब्लैंक है कोई भी एरे का हमारा पार्ट, तो वहाँ जीरो वैल्यू यानी नल वैल्यू असाइन हो जाएगी और वो कंसेक्यूटिव मेमोरी को असाइन करेंगे। ठीक है, मान लीजिए सपोज हमारे पास एक रो है, ठीक है, ये इसके एलिमेंट्स हैं, तो कंसेक्यूटिव यानी 1 2 3 5 8 9 10, इस तरीके से यहाँ हमारी वैल्यू असाइन रहेगी।
ओके, इसमें कोई भी गैप नहीं रहेगा। कंसेक्यूटिव का मतलब कोई भी गैप नहीं रहेगा। अगर मान लीजिए ये वैल्यू हमारी डिलीट की जाएगी इसमें से, तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ अपने आप सफल कर जाएगी। तो ये कहलाती है consecutive memory locations. Second is they are identified by a common name. Common name के द्वारा आइडेंटिफाई किए जाते हैं, जो वो क्या होता है कॉमन नेम का क्या नाम, ठीक है, कॉमन नेम के द्वारा आइडेंटिफाई किए जाते हैं, लेकिन वो कॉमन नेम डिफरेंट इंडेक्स, ठीक है, रखते हैं। उनका जो इंडेक्स है वो डिफरेंट होगा, having a different index called, जिसे कहते हैं सबस्क्रिप्ट। क्या कहते हैं? सबस्क्रिप्ट फॉर ईच एलिमेंट, ठीक है। जैसा कि ये है हमारा एग्जाम्पल, और जिसका रेंज स्टार्ट होता है normally, normally range 0 1 2 3 and so on, इस तरीके से। जैसे हमने ये बनाया, इसमें ये तो हमारे वैल्यू है, एरे की वैल्यू है, तो ये जो है ये 1 2 3 4 5 यानी ए जीरो, तो इस ये जो ए जीरो है वो क्या कहलाएगी, सबस्क्रिप्ट कहलाएगी। मान लीजिए हम इसमें देखेंगे तो ए जीरो की वैल्यू क्या है हमारी 1, ठीक है, इस तरीके से ए वन की वैल्यू क्या है 2, इस तरीके से। तो ये क्या होगा, सबस्क्रिप्ट इसका कहलाता है। अब हम बात करते हैं डिक्लेरेशन ऑफ एरे की। एरे को किस तरीके से डिक्लेयर किया जाता है। Before declare oblique using an array an in a program, in a program, ठीक है, प्रोग्राम में एरे को डिक्लेयर करने से पहले it must be declare in the following ways, ठीक है, यूज़ करने से पहले इसे before using an array in a program it must be declare, यानी यूज करने से पहले इसे डिक्लेयर करना होगा प्रोग्राम में इन the following way. किस तरीके से करना होगा आइए देखते हैं सिंटैक्स क्या है इसका। सिंटैक्स की बात करते हैं इसके, तो कोई ज़्यादा टिपिकल सिंटैक्स नहीं है इसका। Data types Okay, array name and size, array का साइज इस तरीके से डिक्लेयर करेंगे। यहाँ पर डेटा टाइप क्या है, डेटा टाइप है हमारा टाइप ऑफ वैल्यूज़, जिस टाइप की हमारी वैल्यू है एरे की, that can be stored in array. Array में जिस टाइप की वैल्यू स्टोर की जा रही है वो हमारी टाइप कहलाती है, कैरेक्टर हो, इंटीजर हो, फ्लोट हो, जिस भी टाइप की हो। Okay, and then array name, array name क्या है, सिंपल यूजर डिफाइंड नेम है, कुछ भी हम रख सकते हैं एरे का नाम, ठीक है, simple user defined valid name. Okay, और अब बात करते हैं साइज की। साइज क्या है यहाँ पर, साइज जो ये है, ये इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है the number of locations in an array, ठीक है, number of locations in an array, यानी कि इसका मतलब ये मैं समझाता हूँ आपको, ये है, ठीक है, ये हमारे पास है। तो इसमें हमारा जो है कितने नंबर लोकेशंस कितनी है, जीरो टू सिक्स, यानी सेवन लोकेशन है। तो साइज़ क्या हो जाएगा एरे का, यहाँ अगर हम डिक्लेयर करेंगे तो इस हिसाब से अगर डिक्लेयर करके दिखाएं तो हम लिख देंगे फॉर एग्जांपल ये ए है, ए नाम दिया है इसने, इन्होंने, तो ए किस इंटीजर टाइप का ए है और उसका साइज़ है सेवन। इस तरीके से हम इसे डिक्लेयर करेंगे इस वाले को। देखिए इंट ए और सेवन, इंट क्या data type A array name, ठीक है, ये डेटा टाइप हो गया, ये एरे नेम हो गया और ये मेमोरी लोकेशन। ओके, <clears throat> तो ये है एरे का डिक्लेरेशन। क्लियर, समझ में आ गया किस तरीके से हम एरे को डिक्लेयर करते हैं। इनिशियलाइजिंग एन एरे, एरे को इनिशियलाइज कैसे किया जाता है, ठीक है, आइए देखते हैं।
इसमें क्या होता है, वाइल जब वाइल डिक्लेयरिंग एन एरे, जब हम एरे को डिक्लेयर करते हैं, initial value can also be stored, store in its location. इसके लोकेशन पर इनिशियल वैल्यू हमारी स्टोर हो जाती है। क्या चीज़ यूज़ करके, by using the following syntax. किस तरीके से इस सिंटैक्स के जो हेल्प से इनिशियल वैल्यू हमारी स्टोर होती है, देखते हैं इसका सिंटैक्स क्या है। डेटा टाइप सिंटैक्स सेम ही है, बस वैल्यूज हमें देनी होंगी। Array name, okay, size equal to values, value one, value two and N, okay, इस तरीके से। सपोज फॉर एग्जांपल जो हमने लिया था यही वाला ले लेते हैं, जो एग्जांपल हमने लिया था ये है इंट ए सेवन, ठीक है। इसी को अगर हम एग्जांपल के तौर पर लें तो एग्जांपल ये हो जाएगा हमारा इंट ए सेवन था, तो इसकी वैल्यू हम एक साथ one three five two four eight nine इस तरीके से सेवन वैल्यू इनिशियलाइज कर सकते हैं। ओके, अब इसमें कुछ इम्पोर्टेंट नोट्स हैं, क्या हैं उसके बारे में बात करते हैं। एरे में कौन-कौन सी चीज़ हमें ध्यान रखनी है उसके बारे में देखते हैं। जब हमारा जो वैल्यूज इनिशियलाइज की गई है वो एरे के साइज़ से कम है तो हमारी जो लोकेशन ऑटोमेटिकली फिल्ड हो जाएगी ज़ीरो से, ठीक है। इनका कहने का मतलब है <clears throat> when the number of values initialized are less than the size of array, Remaining locations are automatically filled with zero. इसका क्या मतलब है देखते हैं। मान लीजिए हमारे पास एक एरे है, ठीक है, one two three four five six, ये एरे है ए नाम का, zero one two three five six मान लीजिए। लेकिन हमारे पास जो हमने एरे डिक्लेयर किया है वो है int a equal to six. तो जो हमारा, तो यहाँ पर जैसे इसमें दिया गया है सिक्स एरे है, तो पहली पोजीशन पे तो वन आ जाएगा, दूसरी पर टू आ जाएगा, तीसरी next position four, then five, okay, then six and then seven. और जो खाली बचेगा यानी रिमेनिंग लोकेशन यानी कम है, तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली जीरो से फिल हो जाए। इसे हम कहते हैं नल वैल्यू इसकी फिल हो जाएगी। ओके, क्लियर। तो ये था एरे के कुछ इम्पोर्टेंट्स। अब कल इसके एग्जाम्पल की बात करेंगे। आज के वीडियो लेक्चर में इतना ही। Okay, thank you students.